आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं cough syrup होती हैं वो कितने प्रकार की होती हैं, कौन सी cough syrup कब यूज करते हैं। तो अगर आप मेडिकल स्टूडेंट हो तो वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें, इस वीडियो से आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। तो मार्केट के अंदर मेनली दो प्रकार की cough syrup आती हैं, dry cough syrup जो कि बिना बलगम वाली खांसी के अंदर यूज की जाती हैं और दूसरी होती हैं wet cough syrup जो कि बलगम वाली खांसी के अंदर यूज की जाती हैं। लेकिन आजकल मार्केट के अंदर कुछ ऐसी syrup भी आ गई हैं जो dry cough and wet cough इन दोनों के अंदर यूज की जाती हैं। तो आज मैं आपको कुछ ऐसी syrup के बारे में बताऊंगा जो काफ़ी ज़्यादा उपयोग में ली जाती हैं और ये आपको मेडिकल स्टोर पर भी आसानी से मिल जाती हैं और डॉक्टर के द्वारा भी काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब की जाती हैं। तो सबसे पहली cough syrup की हम बात करें तो जिस cough syrup के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन मेडिसिन होती है तो उसका उपयोग होता है वो सूखी खांसी या गले में खराश होता है तब किया जाता है। तो ये syrup मार्केट के अंदर भी आसानी से मिल जाती हैं। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन होता है या ड्राई कफ के अंदर यूज किया जाता है, ये कफ सप्रेशन का काम करता है या हम कह सकते हैं कि ये सूखी खांसी को कम करता है। अब दूसरी syrup आप देख सकते हैं जिस syrup के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन और क्लोरफेनिरामाइन ये दोनों मेडिसिन होती हैं, उस syrup का उपयोग होता है वो सूखी खांसी, गले में खराश और साथ ही साथ पेशेंट को नाक आँख से पानी आता है या खुजली की प्रॉब्लम रहती है या बार बार छींक आती है तो इसके अंदर किया जाता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन होता है वो कफ सप्रेशन का काम करता है या हम कह सकते हैं सूखी खांसी को कम करता है और क्लोरफेनिरामाइन होता है वो एंटी एलर्जी का काम करता है। अब तीसरी दवाई के हम बात करें तो जिस दवाई के अंदर डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, क्लोरफेनिरामाइन इसके साथ ही साथ एक और मेडिसिन फिनाइलेफ्रिन होता है, तो ये तीनों मेडिसिन कॉम्बिनेशन में होती है। तो उस syrup का यूज सूखी खांसी के साथ गले में खराश, नाक आँख से पानी, खुजली, बार बार छींक, नाक बंद, ये सभी प्रॉब्लम एक साथ होती हैं तो उनके अंदर किया जाता है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन कफ सप्रेशन का काम करता है, क्लोरफेनिरामाइन एंटी एलर्जी का काम करता है और फिनाइलेफ्रिन होता है वो बंद नाक को खोलता है। अब अगली दवा की हम बात करें तो जिस दवा के अंदर एम्ब्रोक्सोल, लेवोसाल्बुटामोल और गुआइफेनेसिन ये तीनों मेडिसिन कॉम्बिनेशन में होती हैं, उसका उपयोग खांसी के साथ किसी को बलगम की शिकायत रहती है उसके अंदर किया जाता है या हम कह सकते हैं कि वेट कफ के अंदर किया जाता है। तो एम्ब्रोक्सोल होता है वो म्यूकोलाइटिक का काम करता है या म्यूकस को थिन करता है जिससे वो आसानी से बाहर आ जाता है। लेवोसाल्बुटामोल ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है या हम कह सकते हैं कि किसी पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होती है तो ये प्रॉब्लम कम करता है। गुआइफेनेसिन होता है वो म्यूकस की स्टिकनेस को कम करता है या म्यूकस को आसानी से बाहर निकाल देता है। तो ये तीनों मेडिसिन किसी cough syrup के अंदर है तो उस syrup का यूज वेट कफ के अंदर किया जाता है और ये syrup काफ़ी ज़्यादा उपयोग में भी ली जाती है। अगली syrup की हम बात करें तो जिस दवा के अंदर एम्ब्रोक्सोल, टरबुटालिन और गुआइफेनेसिन ये तीनों मेडिसिन कॉम्बिनेशन में होती हैं, उसका उपयोग भी खांसी के साथ बलगम के अंदर किया जाता है। एम्ब्रोक्सोल होता है वो म्यूकोलाइटिक का काम करता है, म्यूकस को थिन करता है।
टरबुटालिन ब्रोंकोडायलेटर और गुआइफेनेसिन होता है, वो एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है या म्यूकस को आसानी से बाहर निकालने में मदद करता है। तो इसका उपयोग भी वेट कफ या जिसको बलगम वाली खांसी बोलते हैं उसके अंदर किया जाता है। अगली cough syrup की हम बात करें तो जिस पेशेंट को वेट एंड ड्राई कफ दोनों एक साथ हो तो उसके अंदर किया जाता है। तो जिस syrup के अंदर एम्ब्रोक्सोल होता है, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन भी होता है और phenylephrine and chlorpheniramine and menthol, ये सभी मेडिसिन कॉम्बिनेशन में होती है या एक साथ होती है। तो उस दवा का उपयोग खांसी के अंदर या बलगम वाली खांसी होती है या किसी को बार बार छींक आती है, गले में जलन, आँख नाक से पानी, तो ये सभी प्रॉब्लम एक साथ होती है तो उसके अंदर इस syrup का उपयोग किया जाता है। तो आज हमने इस वीडियो के अंदर कुछ ऐसी syrup के बारे में जाना है जो ज़्यादातर उपयोग में ली जाती हैं। अगर आप इसका पार्ट टू देखना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर सकते हैं।